ये तो सब जानते हैं कि बीजेपी के कार्यकर्ताओं ने खुलकर इस तरीके से ajit pawar को एक्सेप्ट नहीं किया, ग्राउंड पर उसका असर देखने को मिला, वोट शेयर नहीं हो पाया, नतीजतन ajit pawar बहुत कारगर साबित नहीं हो पाए। लेकिन ajit pawar से पीछा छुड़ाना क्या इजी होगा बीजेपी के लिए?
देखिए, दो चीज़ें बड़ी स्पष्ट हो गई हैं। चुनावों से पहले भी इस बारे में बात हो रही थी कि चाहे सिंबल जो है शिवसेना का और जो है एनसीपी का, वो ajit pawar को एनसीपी का और जो है एकनाथ शिंदे को शिवसेना का सिंबल दे दिया गया है इलेक्शन कमीशन द्वारा। लेकिन जनता ये तय करेगी कि आखिर असली शिवसेना और असली एनसीपी कौन सी है। उन्होंने तय कर दिया कि भाई sharad pawar को वो असली एनसीपी मानते हैं और वो उद्धव ठाकरे की शिवसेना को शिवसेना मानते हैं। ये बिल्कुल साफ हो गया। दूसरी तरफ उद्धव ठाकरे को ये भी समझ आ गया है कि वो बीजेपी से अलग होकर जब उन्होंने चुनाव लड़ा है और उनको जिस तरह से मुस्लिम समुदाय का समर्थन मिला है तो उन्हें आगे की राजनीति भी दिखाई दे रही है। तो ऐसे में मुझे नहीं लगता उद्धव ठाकरे जो है वो बीजेपी के साथ आएंगे, जबकि ये बात ज़रूर है कि बहुत सारी कोशिशें ज़रूर हो रही हैं कि उद्धव ठाकरे जो है वो बीजेपी के साथ हो लें, लेकिन ऐसा लगता नहीं है, क्योंकि जिस तरह के समीकरण वहाँ पे दिखाई दिए हैं, जिस तरह से वोटिंग हुई है, उससे ऐसा नहीं लगता कि ऐसा हो पाएगा। दूसरी तरफ कांग्रेस का भी रिवाइवल जो है दिखाई देता है। एक सीट थी कांग्रेस की पिछले चुनावों में, इस बार जो है सबसे बड़ी पार्टी 11 सीटों के साथ जो है कांग्रेस आ गई है। तो ऐसे में कांग्रेस को अपना महाराष्ट्र में रिवाइवल दिखाई देता है। ऐसे में जो विनिंग कॉम्बिनेशन होता है उसको तोड़कर कोई बीजेपी के साथ चले जाएगा उद्धव ठाकरे, मुझे लगता नहीं है। और यही मुझे लगता है यही गठबंधन जो है वो विधानसभा चुनावों में भी आगे जाएगा। और मुझे लगता है कि उद्धव ठाकरे को जिस तरह का समर्थन मिला है विधानसभा चुनाव में, उससे बेहतर प्रदर्शन होगा।
अब देखिए, खबर तो ये भी है ना हर्षवर्धन जी कि 288 सीटों पर उद्धव ठाकरे सर्वे करा रहे हैं। वो ये देख रहे हैं विधानसभा की 288 सीटों पर कि वो कितने मजबूत हैं, उन्हें कितना वोट मिला है, वो अकेले दम पर क्या हासिल कर सकते हैं, क्या करेंगे उद्धव ठाकरे, इस पर सबकी निगाहें हैं इस वक्त।
देखिए, एक तो सबसे पहले राजनीति जब हम देखते हैं तो कुछ उसके बुनियादी जो तत्व हैं वो देख लेना चाहिए। इस चुनाव का बुनियादी तत्व क्या है? वो तत्व ये है कि देश के मुसलमानों ने इतनी घृणा, इतनी नफरत narendra modi से की कि उद्धव ठाकरे को भी वोट कर दिया। इसको आप ध्यान से समझेंगे तब समझ में आएगा इस चुनाव का बुनियादी तत्व क्या है। इतना हराना है कि बदरुद्दीन अजमल को हरा दिया। मतलब इससे आपको समझ में आएगा इस चुनाव का मूल क्या है। अब क्या यह मूल लंबे समय तक टिका रहेगा? इसका जवाब है नहीं। अब किसी भी विधानसभा चुनाव में narendra modi को हराने जैसी चीज नहीं होगी। narendra modi अब 5 साल के लिए अपने प्री पोल अलायंस के साथ सत्ता में आ गए हैं। अब महाराष्ट्र में जब चुनाव होगा तो यह सच है, राहुल जी ने एक बात ठीक कही कि sharad pawar की एनसीपी असली हो गई, लेकिन उद्धव वाली में थोड़ा सा भ्रम है। कम सीटें लड़के 7 सांसद जीत कर आए हैं एकनाथ शिंदे, ज्यादा सीटें लड़कर 9 सांसद ही जीत पाए हैं उद्धव ठाकरे। ये बुनियादी फर्क है। और क्या वो मुस्लिम मतदाता जो narendra modi को हराने के लिए उद्धव ठाकरे की पार्टी को जाकर वोट कराता है, जिसको भाजपा का बटन दबाते हुए लगता है कि दीन ईमान के उलट हो जाएगा, क्या वो विधानसभा चुनाव में ऐसे टिकेगा?
उद्धव ठाकरे के आसपास के लोग बहुत गंभीरतापूर्वक इस पर बात कर रहे हैं। उनको यह भी दिख रहा है कि अगर वो वाला हिस्सा हटा दिया जाए तो अचानक शिवसेना एकदम से गायब हो जाएगी, वो ajit pawar वाली स्थिति में आ जाएगी। भारतीय जनता पार्टी को अपनी असल हैसियत का अंदाजा हो गया कि आप महाराष्ट्र में सबसे बड़ी पार्टी भले हो जाएं, लेकिन अगर ये कॉम्बो रहेगा तो आपको मुश्किल होगी। अब उन्होंने एक सफलता तो हासिल कर ली। आप कल्पना कीजिए कि अगर ये एनसीपी पूरी की पूरी, शिवसेना पूरी की पूरी और कांग्रेस पूरी की पूरी होती तो भारतीय जनता पार्टी का क्या हाल होता महाराष्ट्र में। वो उन्होंने ठीक कर लिया, लेकिन ajit pawar लाइबिलिटी हैं। हम लोग उस वक्त बात कर रहे थे, लग रहा था, समीर जी बार बार इस बात को कह रहे थे, हम लोगों को लग रहा था कि ये होगा या नहीं होगा, लेकिन बारामती के नतीजे ने बता दिया भारतीय जनता पार्टी का मतदाता ajit pawar को बर्दाश्त नहीं कर रहा है। जिस तरह से दोनों तरफ से बयानबाजी हो रही वो भी दिखा रही, और वो सच कह रहे हैं। क्या सुनेत्रा पवार को राज्यसभा भेजना ये भारतीय जनता पार्टी की सहमति से है तब तो ठीक है, अगर सहमति से नहीं है तो इसी बात पर विवाद आगे खड़ा होगा।
तो इस सिचुएशन का ऑप्शन क्या है?
मैं इसमें एक और चीज देखिए, मुसलमानों ने वोट जो है वो कोई narendra modi को पर्टिकुलरली हराने के लिए, बीजेपी को हराने के लिए किया, और वो फैक्टर जो है विधानसभा चुनावों में भी रहेगा।
हाँ,
अगर मुसलमान एक पर्टिकुलर तरीके से वोट किया है मुसलमान समुदाय ने, तो विधानसभा में भी वो बीजेपी को हराने के लिए वोट करेगा।
अब क्या होगा महाराष्ट्र की सियासत में? बयान लगातार दिए जा रहे हैं, उद्धव ठाकरे क्या करेंगे इस पर सभी की निगाहें बनी हुई हैं। ajit pawar को लेकर क्या होगा, इस पर क्या फैसला बीजेपी लेगी, इस पर भी सभी की निगाहें बनी हुई हैं। संजय राउत क्या कह रहे हैं आपको सुनवाते हैं, फिर चर्चा करेंगे।
अब जो आरएसएस है उनका कहना उसको नहीं लेना चाहिए था, उसको नहीं लेना, भाई ले लिया ना, आपने क्या किया? कल भी मैं सरसंघ चालक की बात सुन रहा था, लोक सेवक को अहंकार नहीं होना चाहिए। भाई अहंकार की सभी मर्यादा तो मोदी और शाह जी ने तोड़ दी है और उसके चपेट में आरएसएस भी आ गया है, तो आप क्या करोगे? क्या आप में बगावत करने की हिम्मत है? अगर है तो भारतीय जनता पार्टी में आपके जो लोग बैठे हैं, शिवराज सिंह चौहान हो, नितिन गडकरी जी हो, ऐसे बहुत से लोग हैं, क्या वो बगावत करेंगे मोदी और शाह जी के खिलाफ? और देश में दो तानाशाह, ईस्ट इंडिया कंपनी गुजरात के लोग देश में भ्रष्टाचार को बढ़ावा दे रहे हैं। आरएसएस को क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए मैं नहीं बोलूंगा, लेकिन आपने अभी बात छेड़ी है तो बात दूर तक निकल जाएगी।
तो संजय राउत घमंड की बात तो कर रहे हैं, संगीत जी आरएसएस की भी उनको याद आ रही है और बड़े बड़े नेताओं के नाम भी ले रहे हैं, शिवराज सिंह चौहान और नितिन गडकरी की कि बगावत होगी और तानाशाह को सबक सिखाया जाएगा। लेकिन उद्धव ठाकरे क्या करेंगे, उनकी पार्टी क्या करेगी, यह भी स्पष्ट नहीं है महाराष्ट्र की सियासत में।
देखिए, मुझे बगावत जैसी ऐसी कोई चीज़ तो दिखती नहीं है। मुझे नहीं लगता है कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर कोई भी आज के दिन में narendra modi और amit shah के खिलाफ बगावत करेंगे। और मुझे लगता है कि ये 240 सीटें भी आई है तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि उसमें narendra modi की एक बहुत बड़ी भूमिका है, इसे कोई इनकार नहीं कर सकता है। माइनस narendra modi आप चले जाएं तो भारतीय जनता पार्टी कहाँ रहेगी, ये कोई कहने की बात नहीं है। एक बात। दूसरी बात, ये बात बहुत साफ है कि महाराष्ट्र की राजनीति में यदि भारतीय जनता पार्टी अभी के कॉम्बिनेशन में जाती है तो मुझे नहीं लगता है कि वो विधानसभा जीत पाएगी। दूसरी बात, मुसलमान जो है वो मैं बिल्कुल सहमत हूँ राहुल जी से, मुसलमान जो है वो विधानसभा में भी भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना के गठबंधन को हराने के लिए ही वोट करेगी। उनको पता है कि दुश्मन हमारा क्या है, हमें नहीं पता होता है कि हमारा दुश्मन क्या है। भारतीय जनता पार्टी को नहीं पता है कि उसका दुश्मन क्या है, उनको नहीं पता होता है कि हाँ कौन हमारे सामने दुश्मन है, लेकिन मुसलमानों को यह जरूर पता है कि उनका दुश्मन नंबर 1 कौन है। वो भारतीय जनता पार्टी को हराने के लिए किसी भी हद तक जाएंगे और वो विधानसभा चुनाव में भी वही प्रयोग करेंगे जिसका उन्होंने लोकसभा चुनाव के दरमियान प्रयोग किया है। रही बात ये उद्धव ठाकरे आते हैं नहीं आते हैं, मुझे इसकी संभावना आज के दिन में कम पड़ी है। और जब आएंगे भी तो मुझे लगता है एक बड़े पार्टनर के रूप में वो अपनी भूमिका जरूर चाहेंगे। वो आज के दिन में कह सकते हैं कि अब यदि हमारे साथ उस समय जब हम आपसे कह रहे थे तो आप हमने हमारे साथ समझौता नहीं किया, तो आज के दिन में वो आना चाहेंगे तो अपनी शर्तों पर आने के लिए भारतीय जनता पार्टी को मजबूर करेंगे। देखना ये होगा कि क्या भारतीय जनता पार्टी उनकी शर्तों को मानने के लिए या उद्धव ठाकरे की शर्तों के अनुसार महाराष्ट्र की राजनीति में समझौता करने के लिए तैयार है। क्या जो शिवसेना का जो शिंदे गुट है वो उद्धव ठाकरे के साथ मिलने के लिए तैयार होगा या नहीं होगा। मुझे इस पर अभी भी कल जाकर के यदि उद्धव ठाकरे कोई ऐसी शर्त रख देते हैं कि शिंदे माइनस जो है वो हमको चाहिए क्योंकि इस व्यक्ति ने बगावत किया है, शिवसेना को तोड़ा है, तो हमें शिंदे नहीं चाहिए, ऐसी स्थिति में क्या भारतीय जनता पार्टी इन शर्तों को स्वीकार करेगी या नहीं करेगी, ये अभी दिलचस्प होगा, देखना होगा। लेकिन मुझे लगता है कि समय बहुत तेजी से, बहुत तेज रफ्तार से निकलती जा रही है। भारतीय जनता पार्टी के लिए सत्ता में जो है उससे थोड़ा निकल करके एक गंभीर मंथन करने की आवश्यकता है। और हरियाणा और जो महाराष्ट्र है, इस चुनाव को बहुत गंभीरता से लेने की आवश्यकता है।